पाँच साल में पहली बार ऐसा हुआ कि karwachauth के दिन मेरी हालत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई कि क्या ही बताओ यार। चंदा मामा के चक्कर में ये सब कुछ हुआ है। तो यहाँ पे ना मैं रेडी हो रही थी फटाफट से, सब मैंने खाना वगैरह तो रेडी कर दिया था, बस मुझे रेडी होके ना पाठ भी पढ़ना था। तो मैं फटाफट जैसे तैसे ना बहुत थोड़ा सा मेकअप करके रेडी हो गई और रेडी हो गई थी। और मैंने सोचा चलो राहुल को Surprise देते, क्योंकि उन्होंने ना अब तक मुझे देखा नहीं था, तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी कि उनका रिएक्शन कैसा होगा। तो मैं फटाफट से गई वहाँ पे और मेरे को ना सीने में हल्का हल्का जलन सा स्टार्ट हो गया था क्योंकि मैंने कुछ खाया नहीं था। अब कुछ ही देर बाकी थे और मेरे हस्बैंड है ना ऑफिस वाले रूम में थे और मैं जैसे ही बाहर आई वो देख के मुझे एकदम शॉक्ड हो गए। बोले अरे बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है ये साड़ी, है ना बहुत मैच कर रहा है तेरे को, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है ये कलर। तो आप लोग बताना मैं कैसी लग रही हूँ। मैं बहुत सिंपल सी रेडी हो गई थी और फिर है ना ये मुझे जाने ही नहीं दे रहे थे, बोल रहे थे अरे देखने तो दे कैसी लग रही है, थोड़ा अच्छे से निहारने तो दे। मैंने बोला जाने दो, मुझे ऑलरेडी लेट हो गया है, बहुत ज़्यादा लेट हो गया था मुझे पूजा करने में। यार बहुत टाइम के बाद राहुल मेरी इतनी ज़्यादा तारीफ़ कर रहे थे तो बहुत अच्छा लगता है ना पति जब तारीफ़ करते तो आप लोगों को भी अच्छा ज़रूर लगता होगा। तो जितने भी पति देख रहे हैं ना अपनी बीवियों की तारीफ़ किया करो यार, अच्छा लगता है। मैंने सारा karwachauth का सामान यहाँ पे निकाला। और क्या आप लोग हर साल नई छन्नी नई चीज़ें लेते हो karwachauth पे? मुझे ये एक चीज़ जानना था क्योंकि ये तो मेरे लास्ट ईयर की ही सारी चीज़ें थी और हर साल लेने का कोई मुझे ऐसा लगता है मतलब नहीं बनता। और ये जो करवा है ना ये मेरी mummy ने पहले karwachauth पे दिया था, तो ये तो मैं हर साल यूज़ करती हूँ। ऐसे तो चांद है ना यहाँ से मेरे बालकनी से आठ साढ़े आठ नौ बजे ऐसे दिख जाता है, लेकिन है ना आज के दिन चांद मामा भी ना बहुत ज़्यादा भाव खाते हैं, सच्ची बता रही हूँ। हर karwachauth के दिन इतना लेट निकलना, इतना लेट निकलना। हमारी सामने वाली बिल्डिंग में हर जगह पे ना लोग छत पे ही खड़े थे, टेरेस पे जाके। मेरे हस्बैंड भी बादल में देख रहे थे ना तो उनको देखो क्या तो अजीब सा दिखा उड़ता हुआ चीज़, पता नहीं क्या था। अगर आप लोग को पता है तो ज़रूर से बताना। और यहाँ पर ना मैं बैठकर अपना पाठ पढ़ रही थी और पूजा वगैरह भी स्टार्ट कर दिया और बहुत टाइम तक मैं बैठी थी क्योंकि अभी तक है ना चंदा मामा निकले ही नहीं थे और मेरा सर इतना भारी होता जा रहा था। मेरे हस्बैंड बार बार बाहर जाके देख रहे थे कि कब निकलेगा। अब है ना हल्की हल्की हवा भी शुरू हो गई थी, बस ये सोच रही थी कि मैं बारिश ना हो जाए क्योंकि हर दिन बारिश हो ही रही थी, लेकिन आज के दिन बारिश नहीं हुई, लेकिन बादल इतने ज़्यादा था। मेरा पूजा भी हो गया पर चंदा मामा फिर भी नहीं निकले और मेरा हालत है ना बहुत ज़्यादा ख़राब होने लग गया था, सर भारी हो रहा था और मेरे सीने में इतना ज़्यादा जलन हो रहा था ना। फिर मैंने सोचा अब सुबह से रखा ही है व्रत तो फिर अब क्या एक दो घंटे के लिए मैं जल्दी पानी पी लूँ या फिर कुछ खा लूँ, तो कोई सेंस बनता ही नहीं है। ऐसे मैंने पूरे दिन में एक नारियल पानी पिया था तो मुझे थोड़ा सा राहत था। हर साल मैं रखती हूँ व्रत पर इतना ज़्यादा ना एहसास नहीं होता है व्रत का, मुझे भूख भी नहीं लगती लेकिन इस साल मुझे बहुत ज़्यादा भूख भी लग रही थी और चाँद तो इस साल इतना ज़्यादा लेट आया कि क्या ही बताऊँ। फिर मैंने पूजा किया राहुल के साथ बैठ के और हमारा पूजा वगैरह ख़त्म हुआ तो मैं खुद बाहर आ गई देखने के लिए। सामने भी सारी लेडीज़ लोग है ना टेरेस पे खड़े होके बस वेट कर रहे थे, इतना बुरा लग रहा था ना। पता नहीं क्यों यार, हर साल karwachauth पे ना हमारे यहाँ पे चाँद ऐसा ही ग्यारह बज जाता है निकलते निकलते। तो आप लोग के इधर भी ऐसा होता है कि कितने बजे चाँद निकला और आप लोगों ने व्रत कितने बजे खोला ज़रूर से बताना। हमारे यहाँ पे ना चंदा मामा को निकलते निकलते ग्यारह बज गए थे। चाँद का वेट करते करते ना मेरा सर इतना भारी पड़ गया, अच्छा चक्कर सा आने लग गया। तो मैंने सोचा अपने मन को थोड़ा है ना इधर उधर करने के लिए थोड़े वीडियोस वगैरह बना लेते। तो हम लोग यहाँ पे ना रील्स बना रहे थे थोड़ा बहुत और मेरे हस्बैंड के पास है ना एक ऐप था जिनमें वो देख रहे थे कि चंदा मामा कहाँ पे। तो यहाँ पे ना मेरे घर के एकदम सामने ही दिखा रहा था, लेकिन क्योंकि बादल बहुत ज़्यादा घिरा हुआ था उसकी वजह से चाँद है ना पीछे छुप गया था। तो आज वो गाना सच ही हो गया, चाँद छुपा बादल में। और चाँद है ना ऊपर निकल ही नहीं रहता, लेकिन फ़ोन में बराबर दिखा रहा था कौन से जगह पे है चाँद। और मुझे ना हल्की सी चक्कर भी आ रही थी, सर भी दुख रहा था। हस्बैंड बोल रहे थे कि अरे पानी पी ले, खा ले कुछ, पर मैंने सोचा कि अब जब इतने टाइम तक रखा ही है फिर एक दो घंटे के लिए मैं क्या ही खाऊँ। ऑलमोस्ट साढ़े दस बज गए थे और फाइनली जाकर चाँद आया यार। जब चाँद दिखा ना मेरे खुशी का ठिकाना ही नहीं था, इतनी ज़्यादा खुश हो गई पहली बार चाँद को देख कर कि क्या ही बताऊँ। karwachauth में तो हम लोग रात में खाना खा भी लेते हैं, लेकिन तीज में तो रात में भी नहीं खाया जाता है। पर मैंने फिर भी तीज का व्रत है ना पूरा किया था, एक बार एप्पल खाकर बस। और तब मुझे इतनी ज़्यादा भूख नहीं लगती थी, लेकिन अब मुझे ना भूख भी बहुत ज़्यादा लगने लग गई है और नहीं खाऊं तो सर चकराता है, सीने में जलन होती है, तो ये सब चीज़ें हो रही है। इतना प्यारा चाँद निकल कर आया था ना बादल के पीछे से, बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था और मेरे बालकनी से एकदम से दिख रहा था। बहुत लोग तो टेरेस पे गए थे व्रत खोलने के लिए। पक्का सारी लेडीज़ का यही हाल हुआ होगा कि जब चाँद निकला तो उनकी खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा होगा कि चलो अब फटाफट से है ना पूजा करते और व्रत खोलते हैं, क्योंकि ग्यारह बजे यार, ग्यारह बजे चाँद निकला। बता रही हूँ, हम लोग मुंबई से हैं, मुंबई में मेरे को ग्यारह बजे चाँद दिखा था। आप लोग कहाँ से और आप लोगों को कितने बजे चाँद दिखा ज़रूर से बताना। फिर मैंने मेरे हस्बैंड को खिलाया, क्योंकि उन्होंने भी ना सुबह से कुछ खाया ही नहीं था, बहुत ज़्यादा गुस्सा थे मेरे से। मैंने उनको पानी भी पिलाया और उन्होंने मुझे बोला कि पानी धीरे धीरे पीना, क्योंकि भूखे रहते हैं ना दिन भर में और पानी एकदम से पीते हैं ना तो पानी भी लग जाता है। और ये पानी पी के इतना ज़्यादा रिलैक्स मिलता है ना कि क्या ही बताओ यार। ऐसे तो मुझे बहुत लोगों ने बोला था कि आप खा पी सकते हो, लेकिन बहुत लोग ऐसे भी बोल रहे थे कि नहीं अगर इस साल नहीं रखा तो अगले साल मैं व्रत रख ही नहीं सकती हूँ karwachauth का, इसीलिए मुझसे जितना हुआ मैंने उतना करके व्रत रखा। फाइनली टाइम आ गया था कि हम लोग कुछ खाए पिए, तो मुझे खाने से ज़्यादा अच्छा ना ये मीठा लग रहा था। और मोतीचूर के लड्डू तो मेरे फेवरेट हो गए हैं, मुझे इतना खाने का मन करता है ना, बस मोतीचूर के लड्डू मिल जाए तो खाते ही जाओ। डिनर वगैरह करने के बाद मेरे हस्बैंड यहाँ पे किचन में ना जो बर्तन थे वो सब वॉश कर रहे थे। मैंने बोला मैं कर लूँगी, बोले कि नहीं अभी तू जाके ना रेस्ट कर क्योंकि बहुत ज़्यादा थक गई है। थोड़ा सा तो डिफिकल्ट था ये वाला karwachauth, लेकिन फिर भी मेरा अच्छे से निकल गया। आप लोगों का karwachauth कैसा रहा और आप लोग ने व्रत कितने बजे खोला ज़रूर बताना। मिलती हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय।